नमस्कार आज हम पढ़ेंगे लेशन 5 प्रात्मिक क्रियाएं ये लेशन बोर्ड एक्जाम के पॉइंट अफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है पूर्व के वर्शों में इससे बहुत से प्रश्ण पूछे गए हैं इसलिए इस लेशन को बहुत ध्यान से पढ़ना है को संचीप में समझ लें प्रात्मिक क्रियाएं किसी कहते हैं तो वे क्रियाएं जो प्राकर्तिक संसाधनों पर प्रत्यच्य रूप से निर्भर होती हैं प्रात्मिक रियाएं कहलाती हैं, जैसे क्रशी, पशुपालन, मचली पालन, शिकार करना, वनों से लकडी काटना, खननकार, ये सभी प्रात्मिक कार कहलाती हैं, तो आईए सबसे पहले हम अब सुरू करेंगे MCQ या बहु विकल्पी प्रश्ण, तो आईए अपना पहला प्रश्ण देखते हैं, पहला प्रश्ण है, निम्न में सी कौन प्रात्मिक क्रियाओं में शामिल नहीं है, A. वनो से लकडी काटना, B. खनन, C. विनिर्मान उद्योक, D. पशुचारण, तो सही उत्तर है विनिर्मान उद्योक, क्योंकि A, B और D है प्रात्मिक कार, तो विनिर्मान उद्योक प्रात्मिक कार नहीं है, तो हमारा सही उत्तर है विनिर्मान उद्योक, दूसरा प्रश्ण है, आधूनिक समय में भोजन संग्रह के कार नहीं को किस रूप में देखा जाता है, A. व्यभारिक रूप में, B. व्यापारिक रूप में, C. निर्वाह के रूप में, D. विनिर्मान उद्योक के रूप में, सही आंसर है व्यापारिक रूप में, आधूनिक समय में भोजन संग्रह के कार नहीं को व्यापारिक रूप में देखा जाता है, तीसरा प्रश्ण है, निम्नमेसी किस छेत्र में भोजन संग्रह जैसी प्रात्मिक क्रियाएं मानो द्वारा की जाती है, A. अमेजन बेसिन, B. दच्छन पस्चिम एशिया, C. दच्छनी पूर्वी आश्ट्रेलिया, D. अमेरिका का ज्हील छेत्र, सही आंसर है, अमेजन बेसिन, ये दच्छनी अमेरिका में है, तो किस छेत्र में भोजन संग्रह जैसी प्रात्मिक क्रियाएं मानो द्वारा की जाती है, अमेजन बेसिन में, चोथा है निर्म लिखित में से कौन सा एक जन जाती ये सम्मू हिमालय परवती छेत्र में निवास नहीं करता है ए गुजर, बी बकरवाल, सी गद्धी, डी सहरिया सही आंसर है सहरिया पाच्वा प्रश्ण है विश्र में वानिज पशुधन पालन किस देश में विशेश रूप से प्रचलित है ए कनाडा, बी रूस, सी न्यूजीलेंड, डी इंडोनेशिया सही आंसर है न्यूजी लेंड तो विश्र में मावाणिज पशुधन पालन किस देश में प्रचली थै न्यूजी लेंड में छठा प्रश्ण है कौन सी क्रशी इस्थानिय लोगों की आविश्यक्ताओं की पूर्टी है तू की जाती है सही आंसर है निर्वा क्रशी साथवा प्रश्ण है ब्राजील में प्रचलित इस्थानांतरित क्रशी को क्या कहा जाता है A. मिलपा, B. टावी, C. रोका, D. लदा, सही उत्तर है रोका, ब्राजील में प्रचलित इस्थानान्तरित क्रशी को रोका कहा जाता है आठवा प्रश्ण, निम्न लिखित में सी कौन A. खाद्यान है? A. चाए, B. कहवा, C. धान, D. रबड़, सही उत्तर है धान चाए, कहवा और रबड़, खाद्यान फसले नहीं है, धान, खाद्यान फसल है, तो सही उत्तर है धान नमा प्रश्ण है, निम्न लिखित में से कौन प्रमुख जूड उत्पादक देश है? A. बांगलादेश, B. चीन, C. भारत, D. बांगलादेश सही उत्तर है भारत, भारत प्रमुख जूड उत्पादक देश है दस्मा प्रश्ण है, निम्न लिखित में से कौन एक खाद्यान नहीं है? तो इस्ट्रेंट्स आपको प्रश्ण को ध्यान से पढ़ना है कहीं पर प्रश्ण आता है खाद्यान है, कहीं आता है नहीं है तो जब आप प्रश्ण को ध्यान से पढ़ेंगे, तभी सही उत्तर दे पाएंगे तो यहाँ प्रश्ण है, निम्न लिखित में से कौन खाद्यान नहीं है ए ध्यान, बी गेहूं, सी चाय, डी मक्का, सही उत्तर है चाय ग्यारवा प्रश्ण है, ब्राजील में कहवा के बागान को कहा जाता है A. लंबर जैक, B. फे जिन्डा, C. लिजिन्डा, D. इनमे से कोई नहीं सही आंसर है फे जिन्डा, तो ब्राजील में क्या कहते हैं कहवा के बागान को बारवा प्रश्ण है निमने लिखित देशों में से कौन विश्व का सरवादी गेहूं उत्पादक देश है A. संक्तुराजमीरिका B. रूस C. चीन D. भारत तो विश्व में सरवादी गेहूं कहां उत्पादन होता है सरवादी गेहूं का चीन में तीरवा प्रश्ण है निमने लिखित में से कौन एक बागानी फसल है A. मक्का B. कहवा C. जूट D. गेहूं सही उत्तर है कहवा तो कहवा एक बागानी फसल है प्रश्ण नमबर 14 रोपण करशी के अंतरगत कौन सी एक फसल शामिल नहीं है मक्का चाय कौफी गन्ना सही आंसर है मक्का तो मक्का रोपण करशी के अंतरगत सामिल नहीं है पंद्रमा प्रश्ण है निम्न लिखित में से कौन सी बागानी फसल है A. जूट B. गेहूं C. रबड D. धार सही आंसर है रबड रबड एक बागानी फसल है सोलमा प्रश्ण है कौन सी बागाती फसल नहीं है A. चाय B. कहवा C. जूट D. रबड तो जूट एक बागाती फसल नहीं है सही आंसर है जूट प्रश्ण नंबर सत्रा विश्ण में गन्नी का सबसी बड़ा उत्पातक है A. क्यूबा B. इंडोनेशिया C. भारत D. ब्राजील सही आंसर है ब्राजील विश्ण में गन्नी का सबसे बड़ा उत्पातक ब्राजील है प्रश्ण अठारा विश्ण में कहवा का सरवाधिक उत्पातक देश निमनलिखित में कौन सा है A. कुलंबिया B. वियतनाम C. इंडोनेशिया D. ब्राजील सही आंसर है ब्राजील कहवा का सरवाधिक उत्पातक देश ब्राजील 19. निमनलिखित में से किस देश की भावगोलिक परिस्थितियां कहवा की खेती के लिए अनुकूल है A. कनाडा B. स्रीलंका C. ब्राजील D. आस्ट्रिलिया सही उत्तर है ब्राजील तो ब्राजील देश की भावगोलिक परिस्थितियां कहवा की खेती के लिए अनुकूल है आज की वीडियो में बस इतना ही इसके आगे कल पढ़ेंगे धन्यवाद